आगे की जो सेंसस होगी 2031 में, ये 25 किलोमीटर के रेडियस के ऊपर Udaipur मेट्रो सिटी का रूप लेगा। मेरे हिसाब से हमें Udaipur पर यदि प्लान करना है तो सब चीज़ों से ऊपर उठ के शहर को एक सुंदर रूप देना चाहिए। सुंदरकांड का प्रथम श्लोक शांतम शाश्वतम परमेय मंगम निर्वाणम शांति प्रदम ब्रह्मा विष्णु फणिद्र सेव्यम, है ना? तो ये सारे सब चीज़ मुझे पता है। किसी की जान गई, आपको वोट की पड़ी और वो वो जो परिवार है वो कह रहा कि हमारे इसका नाम मत लो, हमें जले हुए पर आप किसी तरह से नमक मत छिड़को।
हम्म।
सब जगह हुआ, ये पूरा मिजोरम जलता रहा, कौन गया देखने?
हम्म।
शूट आउट किए, नरसंहार हुआ है। वो देश की प्रगति, उत्थान और प्रोग्रेस और देश के गौरव के लिए काम करेगा, वही भारत माता की जय करेगा। जय का अर्थ ही है। मेरे मित्र मिले थे, वो सब अलग अलग उसके विचार की बात कर रहे हैं। अरे भाई पाँच दिन बाद तो हमें तो एक साथ रहना है, कोई दुख दर्द में होगा तो सब साथ होंगे। ही सनातन है। सनातन कहने से, चिल्लाने से, बड़े बड़े ईंट पत्थर के बनाने से, इमारतें बनाने से नहीं आएगा। गीता में ही कह दिया है कि अरे जिस तरह से आए हो, जो कर्म करोगे भगवान उसी रूप से आपको फल देगा।
हम्म। हम्म।
कर्म पर है, कर्म प्रधान है सनातन।
हम्म। कितने देशों में घूमना हुआ है और कितने देशों की यात्रा अभी बाकी है?
मुझे ये तो मैं नहीं कह सकता कि आगे कितना कहाँ जाऊँगा, लेकिन मुझे अवसर मिला है। एजुकेशन में मुझे अंतर्राष्ट्रीय भूगोलवेत्ता सम्मेलन का अवसर प्रथम बार 2000 में मिला, जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मुझे सियोल भेजा था।
हम्म।
और वह जो एक टूर था उसमें मैंने वहाँ की संस्कृति को समझा, वहाँ के लोगों से इंटरेक्शन हुआ, वहाँ के डेवलपमेंट के बारे में इश्यूज पे बात की। ख़ास तौर से यहाँ का जब मैंने पेपर पढ़ा तो ये जो ट्राइबल एरिया जिसमें ह्यूमन हैबिटेशन हुआ है उस पर भी मैंने बात की, किस तरह से छोटी छोटी बस्तियाँ हैं, उनका किस तरह से विकास हो रहा है, उस पेपर को रखा और पेपर पब्लिश भी हुआ बाद में।
हम्म। देखिए, एक शिष्य के लिए उससे बड़ी उपलब्धि होती है कि अपने गुरु के साथ में बैठें, उनसे बातचीत करें और जो आपका परिचय है, मतलब बताते हुए भी मुझे लग रहा है कि मैं किस हस्ती के साथ में बैठा हूँ।
<laughs> जी।
पी आर साहब, Professor P R Vyas, Vyas साहब हैं, मूलतः भीलवाड़ा से हैं, Udaipur में इनका निवास है।
yes sir.
और अभी यहाँ एक आप वीडियो में देखेंगे कि यहाँ एक अलमारी खुली है। इस अलमारी को मैं इसलिए बता रहा हूँ कि इस अलमारी में जितनी थीसिस पड़ी हुई हैं वो साहब के नेतृत्व में हुआ है।
निर्देशन।
बहुत सारे Udaipur के कॉलेजों से इनका नाम जुड़ा हुआ है, एम एल एस यू, श्रमजीवी, इसके अलावा भी बाहर के कॉलेजों से भी सर का नाम जुड़ा हुआ है। और मैं जितनी भूमिका बांधूंगा ये वीडियो उतना ही बड़ा होता जाएगा, इसलिए मैं इस भूमिका को विराम देते हुए मैं इतना ये कहना चाहता हूँ कि आज जो हमारे साथ में जो हस्ती हैं वो ये वीडियो खास होने वाला है और ख़ास होने वाला है उनका अपना जो अनुभव है, सालों का अपना एक अनुभव है।
वो निचोड़ आप देखेंगे तो कितना खूबसूरत वीडियो होने वाला है और चुनावी माहौल चल रहा है, सियासत का जो माहौल चल रहा है, सियासत के माहौल में साहब का जो अनुभव है किस तरह से Udaipur के हित में होगा उसको लेकर बात। ज्योग्राफी के सर Professor हैं तो जो ज्योग्राफिकल Udaipur कितना इम्पोर्टेंट है, मेवाड़ की क्या खासियत है, और जब हम विदेशों में जाते हैं तो क्या ऐसी चीज़ें नज़र आती है जिसको हमें Udaipur में डेवलप करना चाहिए। तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
Thank you, thank you.
आज मैं काफ़ी गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ कि आपके पास में बैठा हुआ हूँ, क्योंकि शिक्षा का अपना एक महत्व है और मैं शिक्षा को महत्व देता हूँ, बड़ी करीब से शिक्षा का महत्व मैंने देखा है।
नहीं, अच्छा है।
सबसे पहले आप आपका परिचय आप दर्शकों।
मैं Professor P R Vyas, Sukhadia विश्वविद्यालय में विभागाध्यक्ष के पद पर रहा, चेयरमैन फैकल्टी ऑफ एजुकेशन रहा, डायरेक्टर कॉलेज डेवलपमेंट काउंसिल रहा। इससे पहले मैं राजस्थान विद्यापीठ में 25 वर्षों तक मैंने सेवाएं दी, वहाँ भी मैं डीन ऑफ सोशल साइंसेज रहा और फॉर्मर वहाँ भी हेड रहा, head of the department geography. हम मुझे काफ़ी अवसर मिले अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर की संगोष्ठियाँ करने का, ख़ासतौर से कॉन्फ्रेंसेज मैंने national association of geographers of India की की 2008 में और राजस्थान भूगोलवेत्ता की 4 से 5 हमने वहाँ कॉन्फ्रेंसेस आयोजित की, यूजीसी रिफ्रेशर कोर्स किए।
हम्म।
सुखाड़िया में भी हमने अंतर्राष्ट्रीय भूगोलवेत्ता सम्मेलन किया, DGSI Deccan geographical society of India, उसका मैं वाइस प्रेसिडेंट भी रहा और नेशनल एसोसिएशन का भी वाइस प्रेसिडेंट रहा। अभी भी हम काफ़ी जगह जुड़े हुए हैं, काफ़ी एकेडमिक काउंसिल्स में विभिन्न विश्वविद्यालयों से जुड़े हुए हैं, सिलेक्शन कमेटियों में है, यूपीएससी और आरपीएससी, अलग-अलग पीएससीज में हम जाते हैं। तो इस तरह से एक एज ए एक्सपर्ट मुझे आमंत्रित करते हैं, ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि एक पहचान।
एक्सपर्ट के तौर पे आपको बुलाते भी हैं और आपने जाना भी है।
जी,
मेवाड़ हमारा ज्योग्राफिकल कितना महत्व रखता है, कितना काफ़ी संपन्न है, उसके बारे में थोड़ा सा आपका अनुभव बताएं।
मेरा मानना यह है कि यह Udaipur शहर प्रकृति की सबसे बड़ी देन, यदि ज्योग्राफिकली हम देखें तो ये जियो हेरिटेज जो दिया है, जिसे हम भौगोलिक एक विरासत कह सकते हैं, जो प्रकृति ने प्रदान की है। इन पहाड़ियों में एक शहर ऐसा बसा हुआ है, इसका विश्व पटल पर नाम है।
हम्म।
यहाँ की खूबसूरत झीलें हैं, चारों तरफ वन क्षेत्र आच्छादित क्षेत्र है, नदियाँ हैं, स्ट्रीम्स है, टैंक्स है, तालाब है, सब कुछ यहाँ देखने को मिलते हैं। लेकिन जब हम बाहर जाते हैं और इसकी प्रोटेक्शन की बात करते हैं एनवायरनमेंट की, तो पिछले 2-3 दशकों में एकदम यहाँ का पर्यावरण थोड़ा दूषित होने लग गया है, झीलों में पानी की प्रॉब्लम आने लग गई है। इसको लेकर के बहुत कुछ चिंतन हुआ।
1968-69 में मोहनलाल जी सुखाड़िया जब उस समय एक तरह से सिक्सटीज़ के दौर में ये सोचना शुरू हुआ कि हो सकता फ्यूचर में हमें झीलों में पानी की कमी आएगी तो क्या करना चाहिए, तो मानसी वाकल प्रोजेक्ट का एक शुभारंभ हुआ। और ये मानसी वाकल प्रोजेक्ट के मैंने सुबह डेटा भी देख रहा था कि ये कैसा एक सुंदर सा परिदृश्य है। और ये 68-69 में जो उस समय के मुख्यमंत्री थे राजस्थान के मोहनलाल जी सुखाड़िया, उन्होंने एक प्लान सोचा कि हम ये मानसी वाकल से पानी झीलों तक सप्लाई करें, तब जब भी ये पूर्ति की जरूरत पड़ेगी तो पेयजल के लिए Udaipur को कोई समस्या नहीं आए।
हम्म।
ये विकास हुआ, टनल बनी, गहलोत साहब आए, उन्होंने 2003 और उसमें भी सोचा, राजस्थान सरकार ने उसके बारे में टनल की बात की। और अभी तो लेटेस्ट यदि सोचें तो बहुत बड़ी सैंक्शन इसी बजट के अंदर भी दी थी। और ये बजट की सैंक्शन के अंदर हमें ये मिला कि आगे देवास तृतीय और चतुर्थ जो बनने वाला है, दो तक तो विकास हो चुका, देवास एक जगह है, उसके आसपास की जो चारों ये प्रोजेक्ट बन रहे हैं, मानसी वाकल प्रोजेक्ट गवर्नमेंट की सबसे बड़ी देन होगी।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये जानना चाहते हैं गुरुदेव, ये जानना चाहते हैं कि हम ये बार बार सुनते हैं कि मान देवास टू थ्री फोर ऐसे सुनते हैं। अच्छा, ऐसे इनमें डिफरेंट क्या होता है, क्या अलग अलग उसमें फेज?
एक्चुअली फेजेज है जो डाउन स्ट्रीम से ऐसे देखें कि पहले हम यदि वाकल को जोड़ें मानसी वाकल से, उससे टनल से जोड़ा गया पानी, वो लाए गए तो देवास के फर्स्ट फेज में आया, देवास सेकंड और डेवलप हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो स्ट्रीम्स दोनों आई है मानसी वाकल की, उस आगे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि आगे यही मानसी जाकर के वाकल में मिली, वाकल जाकर के साबरमती में मिली।
ये आगे बढ़ता जा रहा है, ये कहना आगे बढ़ता है। हम्म।
तो वाकल नदी है, इसकी ये ट्रिब्यूटरी है, राइट सर, साबरमती की, और मानसी उसकी ट्रिब्यूटरी है, यानी सहायक नदी मानसी हो गई वाकल की और वाकल हो गई साबरमती की।
वाकल एरिया का नाम है, वाकल को नदी है। हम्म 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 हम्म
तो ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और ये पानी सारा साबरमती में जा रहा था, जबकि यहाँ का क्षेत्र क्योंकि अपर स्ट्रीम थी तो ये तो सूखा रह रहा है और वो है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये एक योजना बनी कि क्यों नहीं हम इसका पानी जल का उपयोग यहाँ झीलों के लिए भी करें, हमारा रहे।
हमारा पानी हमारे। हम्म
तो इसके लिए, और वहाँ के ऐसा भी नहीं है, देखिए आप, बड़ी योजना यह है कि आसपास के गांवों को भी पेयजल की सुविधा मिले, इरिगेशन की भी मिले।
हम्म हम्म हम्म
ये प्रोजेक्ट उस तरह का बनाया गया, ठीक है ना।
हम्म हम्म।
तो बहुत बड़ी योजना है और इसके ऊपर
अच्छा, इस पर राजनीति होती है गुरुजी, राजनीति होती है कि कांग्रेस ने बनाया, बीजेपी ने बनाया, दोनों अपना अपना श्रेय लेती है दोनों।
नहीं, इसमें मेरा सोच यह है कि प्रारंभ तो देखो मोहनलाल जी सुखाड़िया साहब ने किया, और उससे पहले आगे जावें तो बहुत पहले महाराणा साहब का भी ये सोच था कि इन झीलों को कैसे बचाएंगे, क्या करेंगे, तो कनेक्टिविटी की धारणा उस समय ही आ गई थी, 400 साल पहले भी।
हम्म हम्म एक झील भरेगी दूसरी में।
लेकिन हाँ, लेकिन आज़ादी के बाद जब एक योजना आई और नेहरू जी ने तो कहा था मेरे तो मंदिर ही यही है, जितनी योजनाएं प्रोजेक्ट्स बनेंगे, जितनी इंडस्ट्री बनेगी, वही मेरे मंदिर होंगे।
हम्म हम्म रक्षा कर।
मैं मानवता की बात करता हूँ, मैं रोजी रोटी की बात करता हूँ, आम आदमी को भोजन मिले, समय पर सारी सुविधाएं मिले, खेतों में लहलाते खेत हो, बिजली की सुविधा मिले। इसलिए चंबल डैम से आज जितनी ये जितनी विद्युत दिखाई दे रही है, ये जाल किसने बचाया? ये उनकी सोच थी।
हम्म हम्म
यदि वो उस समय जाति धर्म के नारे लगने लग जाते तो शायद आज हम पिछड़ जाते, लेकिन वो दे गए देन, और वो पंचवर्षीय योजनाओं की स्थापना करके दे गए।
हम्म।
ठीक है?
हम्म।
अब तो ये अब अब थोड़ा वातावरण अलग हो गया।
हम्म।
जवाहरलाल जी नेहरू ने कभी इस तरह की बात नहीं सोची होगी कि मैं इस राज्य में इसकी सरकार आएगी तो मैं डबल इंजन कर दूंगा उसका। ये बिल्कुल अवधारणा ही गलत है।
हम्म, डबल इंजन
इसके ऊपर डबल इंजन की अवधारणा ही गलत है। ये पूरे देश को भ्रमित करने की बात है। ये ऐसा कैसे हो सकता है कि एक देश का एक जो नेतृत्व दे रहा वो ये कहे कि साहब मैं मेरी सरकार आवे तो मैं इसको डबल इंजन दूंगा, बाकी क्या सिंगल इंजन रहेंगे?
हम्म।
आप इस तरह का भेदभाव कैसे कर सकते हो?
हम्म।
You don't have right to say like this double engine single, what double engine?
हम्म।
कुछ भी नहीं हो सकता। इस देश में नीति आयोग ने सभी क्षेत्रों को, हर क्षेत्र को एक समान रूप से उनके संसाधनों का उपयोग हो। ये अलग बात है कौन सी पार्टी आए जाए, ये अलग बात है, ये राजनीति की बात हो जाएगी, लेकिन सबको उनका उपयोग होना चाहिए, ऑप्टिमल यूज होना चाहिए, उपयोगिता होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो मैं तो ये मानता हूं कि इसके ऊपर बड़ी डिबेट होनी चाहिए और ये शब्द बंद होना चाहिए कि वहां हमारी आएगी तो डबल होगी, बाकी दूसरा इंजन।
हम्म।
अरे इंजन तो आप संभाल ही नहीं पाए।
हम्म।
जो दो रेल चल रही थी, तीसरी रेल जा चढ़ी, वो इंजन तो फेल हो गए जो चल रहे थे, और फिर आप डबल इंजन मानवीय रूप से कैसे क्रिएट कर सकते हो?
हम्म। हम्म।
तो ये, ये एक इस अवधारणा को हमें पूरा बात करनी पड़ेगी, यस।
खत्म करनी चाहिए। एक आप बहुत सारे देश में घूमे हो, हो सकता है वेनिस भी गए हों या नहीं गए हों, उनके बारे में जाना हो, लेकिन वेनिस को लेकर स्थानीय मुद्दों में स्थानीय जब राजनीति आती है, राजनीति की बातें होती है, तो वेनिस का नाम आता है कि आयड़ को वेनिस बनाना है।
हम्म। हाँ।
एक पार्टी कहती है कि मैं आयड़ को वेनिस बनाएंगे, दूसरी पार्टी कहती है कि हम वेनिस नहीं बना सकते हैं, वेनिस तो नेचुरल है। तो वेनिस में, वहाँ के वेनिस में और हमारे यहाँ के आयड़ की जो भौगोलिक स्थिति है उसमें क्या डिफरेंट, क्या वेनिस बन सकता है?
ऐसा है कि एक यूरोपीय अवधारणा है, वो एक यूं कहना चाहिए हाई लेटीट्यूड के एरियाज है, वहाँ साल भर शीतलता रहती है, जलधाराएं पेरेनियल रिवर्स है, वहाँ सारा पानी बहता रहता है।
हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ वर्षा काल में अच्छी नदियाँ बहती है, आयड़ वर्षा काल के बाद पानी बंद हो जाता है।
हम्म। हम्म।
और फिर यहाँ थोड़ी एक त्रुटि ये हुई कि जो नेचुरल फ्लो था आयड़ का, वो तो हमने बंद कर दिया।
हम्म। हम्म।
चारों तरफ से शिराएं थी, छोटी छोटी शिराएं, उनसे पानी आता था। आप गंगू कुंड के पास में देखो तो एक नाला होके निकलता है इसी कॉलोनी की बैक साइड में, उसके ऊपर कॉलोनी बन गई, यहाँ तक कि उस पर कॉम्प्लेक्स बना दिए।
हम्म।
आकांक्ष जो कॉम्प्लेक्स है यहाँ अक्षांश, उसके नीचे नाला निकल रहा है।
हम्म। हम्म।
तो आपने ये तो सोचा ही नहीं। अब जो थोड़ा बना उसमें आपने फिर गंदी नालियां डाल दी। अब थोड़ा सा विचार करना है कि इसको अलग करें, लेकिन वो तो अवरोध हो गया ना, वो जो नेचुरल फ्लो था वो अवरोध हो गया।
हम्म। हम्म।
दूसरी झीलें देखिए, यहाँ आप जाकर के फतेह सागर का देखें, फतेह सागर की बैक साइड में मुखिया बनी हुई अलग अलग टाइप से, चाहे हवाला से आए इधर से आए पानी आता था, बड़ी के तालाब से पानी आता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं और एन एल गुप्ता साहब थूर की पाल पे गए टोपोशीट लेके कि ये बार बार आ रहा है कि यहाँ पानी भर जाता है, तो क्यों नहीं थूर की पाल से सीधा बड़ी के तालाब के वहाँ पूरा कंटूर देखा हमने, पानी इधर नेचुरल फ्लो हो सकता था ग्रेविटी से, वो नहीं करके हमने वहाँ से वो किया, एक कैनाल बनाई और कैनाल में जब भी होता कभी फूट रही कभी क्या होता, लेकिन नेचुरल फ्लो तो अवरुद्ध हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आज ये शिल्पग्राम बना तो शिल्पग्राम में पार्किंग की जो जगह दे रखी है, उस पार्किंग की जगह में क्या हुआ कि जब बरसात होती है तो पार्किंग का जो गेट है उससे पानी तो अपना रास्ता बना के आता है, लेकिन आपने तो उसको अवरुद्ध कर दिया।
हम्म।
तो हमने लेक्स के पीछे जो रिजर्व लैंड थी, जो हमारा ग्रीन एरिया था, उसको हमने ख़त्म करके हमने कंस्ट्रक्शन करना शुरू कर दिया।
हम्म।
तो आज जो दुर्दशा हुई है शहर की ये है।
हम्म।
गौरव वल्लभ जी से जब आप बात सुनते होंगे तो उनका सोच ये है कि इतना बढ़िया खूबसूरत शहर है, इसकी क्या दशा कर दी, क्योंकि उनको एक्सपोजर है, वो सब जगह बाहर भी उनका अनुभव है, वो देख के भी आए हैं।
हम्म। हम्म।
वो आज ये कह रहे हैं कि Udaipur को एक ऐसी शेप दो जिसमें यहाँ टूरिज्म डेवलप हो जाए, यहाँ की लेक्स भी डेवलप हो जाए, यहाँ का टूरिस्ट अट्रैक्ट इतना हो जाए कि वर्ष भर आपकी अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी एकदम आगे बढ़ेगी, रोजगार मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें इसको पूरा प्रॉपर वे में प्लानिंग आने वाले पाँच दस वर्षों के लिए नहीं, आगे वाले सौ वर्षों में Udaipur कैसा होगा, इक्कीसवीं के एंड में, इक्कीस सदी के एंड में Udaipur की शेप क्या होगी।
हम्म। हम्म।
ये 2031 में तो मेट्रो सिटी बन रहा है, आठ लाख की पॉपुलेशन हो चुकी है।
हम्म।
आगे की जो सेंसस होगी 2031 में, ये 25 किलोमीटर के रेडियस के ऊपर Udaipur मेट्रो सिटी का रूप लेगा।
अच्छा।
तो अभी से आप ये इंडस्ट्रीज को पहाड़ियों के बाहर ले जाओ, रेजिडेंशियल एरिया में आपने इंडस्ट्री डाल रखी, मेवाड़ औद्योगिक क्षेत्र बीच में आ गया, क्यों भाई, इसको तो पूरा जो है बाहर की तरफ होना चाहिए था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम मास्टर प्लान बनाते हैं, उसके बाद भूमाफिया आ जाते हैं, और अभी तो 20-25 सालों से भूमाफिया का राज है।
हम्म।
इसी तरह लोग कह रहे हैं कि बाहर से आने वाला एक विजनरी आया है, इसको समझो, ये एजुकेशनिस्ट है, ये प्लान करते हैं, ये कहते हैं कि पाँच मिनट गाड़ी दस मिनट रह गई, कितना धुआं हुआ, शहर पोल्यूटेड हो गया, तो आने वाले टाइम में ट्रैफिक को कैसे हम देवें, कैसे किस तरह से एक्सेस करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आदमी एक पीछे आपका जो है वो खड़ा हुआ है चिकित्सा को जाने के लिए, एम्बुलेंस खड़े हैं, कोई दूसरा कोई आदमी ऑफिस जाने वाला खड़ा है, वो सारी लाइन में खड़े हैं और सब लेट हो रहे हैं।
हम्म।
तो हमें इस तरह का रास्ता, क्योंकि वॉल सिटी है, वॉल सिटी की एक प्रॉब्लम है, क्योंकि हम पैक थे, उस समय का स्ट्रेटेजिक प्लान अलग रहा होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
उदय सिंह जी ने जब Udaipur बसाया तो चारों जो पोल है, उदया पोल, सूरज पोल, ये चांद पोल, इन सब के अंदर का जो शहर है एक बॉल की तरह गुथा हुआ है, क्योंकि गलियां घूमती हुई है, क्योंकि वो स्ट्रेटेजी थी कि आदमी शायद सीधा महल को नहीं पहुंचे, ये एक प्लान था।
हम्म। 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 हम्म।
अब क्योंकि अब तो डेवलप हो चुका है, बाहर का Udaipur बहुत अच्छा है, सड़कें चौड़ी है, हिरणमगरी देख लीजिए, तो ये, ये सारा एक प्लानिंग का पार्ट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसको बैठ के, क्योंकि मैं अर्बन ज्योग्राफर भी हूँ, तो मुझे पता है कि अर्बन की जो मॉर्फोलॉजी अंदर, वो एक घरेलू उसकी तरह परंपरागत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज वो चबूतरियों की जरूरत है कि नहीं है, आज वो छोटी गलियों की जरूरत है कि नहीं है, कहाँ अंडरपास, इसलिए वो गौरव जी कह रहे थे कि अंडरपास की जरूरत है तो वहाँ बनाएंगे, कहीं फ्लाईओवर की जरूरत है तो बनाएंगे, आदमी सीधा जगदीश मंदिर दर्शन कर सके।
हम्म। हम्म।
तो ये सारे सब प्लानिंग के पार्ट बनते हैं।
हम्म।
मेरे हिसाब से हमें Udaipur पे यदि प्लान करना है तो सब चीज़ों से ऊपर उठ के शहर को एक सुंदर रूप देना चाहिए और टूरिज्म डेवलप हो सकता है, अभी है ही, इसको और अच्छा सुंदरतम बनाया जा सकता
मैं अभी इस चुनाव में बार बार एक चीज़ देख रहा हूँ कि अनुभव वर्सेस डिग्री शिक्षा। एक तरफ अनुभवी आदमी को बोला जा रहा है कि हमारा जो प्रत्याशी है वो अनुभवी हैं, दूसरी तरफ ये बोला जा रहा है कि इनके पास डिग्री है, डिग्री अनुभव वाले कह रहे हैं डिग्री की कोई आवश्यकता नहीं है, डिग्री वाले कह रहे हैं अनुभव की कोई आवश्यकता नहीं है।
है। हम्म। हम्म।
और आप तो दोनों ही हैं, अनुभवी भी हैं, डिग्रीधारी भी हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैं मानता हूं कि शिक्षा में अनुभव और अनुभव में शिक्षा किस तरह से महत्वपूर्ण?
देखिए, दोनों बात ठीक है। व्यवहारिक रूप से देखा जाए तो डिग्री को यदि थोड़ा सा यदि एक्सपोजर दे करके हम अपना विजन डेवलप कर लेते हैं तो व्यवहारिक रूप आने लगता है, वो प्रैक्टिकली सही हो जाता है।
हम्म।
और अनुभव वालों को सारा अनुभव तो है, लेकिन उसमें ज्ञान का पुट होना भी बहुत जरूरी है। ये दोनों का एक सामंजस्य है।
हम्म।
ज्ञान है और अनुभव नहीं है तो भी नहीं होगा, और अनुभव है लेकिन आपके पास में उस तरह का जो विचार आगे बढ़ने का नहीं है तो भी कैसे बढ़ेगा।
हम्म। हम्म।
मेरा अनुभव है कि ये बहुत अच्छा Udaipur शहर है, गलियां अच्छी है, मेरे सारा सामाजिक स्वरूप अच्छा है, सांस्कृतिक स्वरूप अच्छा है, लेकिन इसको मैं किस दिशा में ले जाऊं, वहां ज्ञान की जरूरत है।
हम्म। हम्म।
वहां हमें को प्रोजेक्ट करना पड़ेगा कि फ्यूचर में हम किस डायरेक्शन में जाना।
हम्म।
मैं आपको बताऊं, पचास वार्ड है या सत्तर वार्ड है, मैंने कितनी यहाँ पीएचडी करा दी, हर वार्ड की लिटरेसी रेट अलग है।
लिटरेसी रेट क्या होती है?
साक्षरता का स्वरूप जो वार्ड नंबर एक है और वार्ड नंबर पचास दोनों का अलग है।
हम्म। हम्म।
वहां मेल और फीमेल का जेंडर रेशो अलग है।
हम्म।
जो अंदर की साइड में वहां हो सकता है जेंडर रेशो हाई हो, बाहर की कॉलोनी में जेंडर रेशो कम है।
हम्म। हम्म।
क्या आप डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर देख करके शहर का विकास कर सकते हैं? ये तभी होगा जब आपको उस समय ज्ञान की जरूरत पड़ जाएगी।
हम्म।
एस सी एस टी का रेशो किस वार्ड में अधिक है, किस वार्ड में कम है।
हम्म।
सोशल सेग्रीगेशन हुआ, पहले हुआ होगा, अब क्यों होगा?
हम्म।
सोशल सेग्रीगेशन का मतलब है एक समाज विशेष एक कॉलोनी में रहता है, उसको अपन ने नाम दे दिया ये ब्राह्मण की कॉलोनी है, ये मेघवाल की है, ये रेगर की है, ये खटीक की है।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है।
हम्म।
शहर जो बस रहे हैं अब एक पूरा गुथा हुआ शहर बस रहा है।
हम्म।
एक कॉलोनी में आप जाके देखो, यहाँ हर तरह के समाज के लोग मिलेंगे, लेकिन शहर के अंदर ऐसा था।
हम्म। हम्म।
तो सोशल स्ट्रक्चर को समझना और उसके अकॉर्डिंग प्लान करना, उनकी नीड क्या है।
हम्म। हम्म।
क्या आपने सोचा है कि पूरे शहर में एक सोशल ऐसा वातावरण बने कि हर गली में होली जलती है? क्यों होली हर गली में क्यों जले?
हम्म।
एक जैसे रावण जलाने जाते हैं, होली भी एक जगह जलाओ ना।
हम्म।
क्या ऐसा कोई विचार हो सकता है कि सोशली हम सोचें हम एक नया प्रयोग करें?
हम्म।
क्यों रात को बारह बजे बाद फटाके छूटते भाई जब सारा शहर सो रहा है तो आपका एक सोशली हम इतनी कल्चर भी डेवलप नहीं कर पा रहे, वाई?
हम्म। अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी।
भाई आप होटल में स्टे कर रहे हैं, कहीं भी कर रहे हैं, रात के दो बजे थोड़ी फटाके छोड़ सकते हैं।
हम्म।
लेकिन ये हम हम एक सोशली ऐसा वातावरण ही नहीं बना पा रहे हैं कि एक शांत शहर, देखिए चंडीगढ़ चले जाओ, मजाल है कि उस सेक्टर छोड़ करके आप इधर से उधर डेवलप कर लो, नहीं कर सकते, because that plan is fixed.
हम्म।
आदमी को सोशली हमें समझाना पड़ेगा कि हम एक सोसाइटी में रहना है, जंगल में नहीं।
हम्म।
समाज एक शहर है, ये एक सोशल है, ये सामाजिक स्वरूप लिए हुए हैं।
हम्म। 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 इसी दायरे में रहना पड़ेगा।
इस दायरे में सामाजिक प्रतिमान है, उसके अनुसार चलना पड़ेगा।
हम्म।
हमें सबको रेस्पेक्ट देना है, देना है। ये पॉलिटिकल ठीक है, वो वोट आप ले लेंगे, जीतेंगे, विधायक जो होगा वो सब हमारा सबका होगा, कोई भी जीतेगा, वो अलग बात है, वो तो एक सबका सोच बनता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन हम शहर को क्या एक ऐसा सामाजिक स्वरूप दे सकते हैं जहां इसमें एक शांति का मैसेज आए, लोग बाहर जाने वाले कहे क्या शांति का जीवन था, क्या ट्रैफिक रूल्स थे, क्या आदमी सोशली कितना साउंड है, कितनी अंडरस्टैंडिंग है।
हम्म।
ये कब आएगी? ये अपनी, अपना दायित्व बनता है, हर व्यक्ति का दायित्व बनता है कि हम अपने एक शहर को एक ऐसा विजन, विजन दें, एक ऐसा रोड मैप दें कि शहर सुंदर सा लगे, तभी होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आप दूसरे उनको देखिए, cities do not, do not grow themselves, it's a country side. शहर अपने आप नहीं बढ़ते, ये तो पास का जो प्रदेश है कंट्री साइड, वो उसको बढ़ने के लिए देता है।
हम्म।
सुबह रजका वाला रजका लेके आ रहा, सब्जी लेके आ रहा, दूध लेके आ रहा, उनकी कम्युनिटी सर्विस के लिए हम बात ही नहीं करते।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि आदमी जैसे मावली से आ रहा, डबोक से आ रहा, बच्चे पढ़ने आ रहे हैं, क्या हमने सोचा कि इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी उनके डेली अप डाउन की कोई व्यवस्था की? आदमी पचास रुपए लेकर के बच्चा सुबह बस्ती में कहीं जाता, उसकी माँ कहती ले, ले जा बेटा सिटी बस का, तब वो आता है। हमने यूनिवर्सिटी ने कभी सोचा है कि आसपास के डेली पच्चीस किलोमीटर तक के बच्चे जो यूनिवर्सिटी के स्टॉप होंगे वहां से बच्चा पहुंच सके?
हम्म।
क्यों नहीं इजी एक्सेस दे रहे हैं हम?
हम्म।
हर आदमी क्यों मोटरसाइकिल पे दौड़ रहा है?
हम्म।
उसके रूट्स फिक्स हो जाए, स्टूडेंट्स आ रहे हैं, लेबर आ रहे हैं, सब्जियां आ रही है, गुड्स लाने के लिए तरीके हैं, क्यों नहीं करते? दूसरे कर रहे हैं, हम भी कर सकते हैं।
एक सवाल ये कि अभी आप एक अनुभव बता रहे थे कि मैं फॉरेन में गया था, दूसरे देशों में, वहाँ दो, दो तरह का धर्म देखा आपने, और पहला धर्म राष्ट्र धर्म, दूसरा धर्म मानव धर्म।
<coughs> बेटा जल पिला दे। हम्म, हम्म, हम्म।
क्या स्टोरी है वो थोड़ा सा?
<coughs> अभी जो दौर चल रहा है, हम जाति धर्म से निकल नहीं पा रहे।
हम्म। हम्म।
एक छोटे-छोटे बच्चे जो अभी सड़कों पे हैं, ये हैं, हम जो जेनरेशन दे रहे हैं उसमें वो घूंट पिला रहे हैं कि तुम इस जाति के हो, तुम इस धर्म के हो।
हम्म।
जाति और धर्म उसके संस्कार में है।
हम्म।
मेरे को सुबह यहाँ रामायण पढ़नी है तो रामायण पढ़े बिना मैं नहीं निकलता। सुंदरकांड का प्रथम श्लोक शांतम शाश्वतम परमेय मंगम निर्वाणम शांति प्रदम ब्रह्मा विष्णु फणीन्द्र सेव्यम, है ना। तो ये सारे सब चीज मुझे पता है, मुझे पता है कि मैं रामायण पढ़ूंगा, किसी से मुझे सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
यहां कुछ एक ऐसा विचार आ गया कि वो कहे तो आप हिंदू है, बाकी हिंदू नहीं है।
हम्म।
और उनको जो आपराधिक प्रवृत्ति के फोटो है उसको डाल के आदमी को भड़का दे कि तुम्हें मार देंगे, तुम्हें कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा वातावरण बिगाड़ दिया है। आप सबसे ऊंचा धर्म है मानव धर्म।
हम्म, हम्म।
अभी आपने देखा होगा कितने ही साहब लोग बाहर से आ रहे हैं, कितने ही बड़े बड़े मिनिस्टर आ रहे हैं, वो तीन चार डायलॉग बोलते हैं।
हम्म।
उस डायलॉग से क्या होगा? कोई अपराध हो गया, किसी की जान गई, आपको वोट की पड़ी और वो वो जो परिवार है वो कह रहा कि हमारे इसका नाम मत लो, हमें जले हुए पर आप किसी तरह से नमक मत छिड़को, हमारा गया तो जान गई ना।
हम्म। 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 हमें इंसाफ चाहिए।
तो हमारा दायित्व बनता, सामूहिक दायित्व बनता है कि ऐसा अपराध भविष्य में नहीं हो।
हम्म।
और वो तो चार घंटे में पकड़े भी गए थे, वो तो सीएम साहब का था।
हम्म। हम्म।
कितने लोगों को पेपर लीक के या दूसरे जितने अपराध हुए, यहाँ इतने गली कूचों में हुए, हत्याएं हुई, उनको पूरा उसी समय एक्शन लिया गया।
हम्म। हम्म।
और यदि पहले भी ऐसे एक्शन होते तो शायद ये घटनाएं नहीं घटती।
हम्म।
तो हम हम क्या कर रहे हैं, अपराधों को किसी पार्टी विशेष से जोड़ रहे हैं, किसी व्यक्ति विशेष से जोड़ रहे हैं।
हम्म।
अपराध किसी पार्टी विशेष का नहीं है। अपराध को सीमाबद्ध भी नहीं कर सकते कि ये एमपी का है कि राजस्थान का अपराध अपराध है। नीमच में जाने से अपराध नहीं बदलेगा, उस अपराधी को तिरस्कृत करना पड़ेगा।
हम्म।
वो राजस्थान का है, ये उसका है, उसका नहीं है। अपराधी को हमेशा आपको ये कहना पड़ेगा, एक सामूहिक दायित्व बनेगा कि नहीं ये गलत हुआ, ये कहना पड़ेगा।
श्रेय आश्रय।
हमें ये कहकर के हम टाल रहे हैं नहीं ये उनके टाइम में हुआ, तो भाई तेरह से अट्ठारह का देख लो ना इतिहास, तेरह से अट्ठारह का देख लो ना, कितनी चेन लूटी गई, कितना क्या हुआ, वो वो कहाँ गया।
हम्म। हम्म।
तो पहले का जो भी इनको ड्राफ्ट दे रहे हैं, यहाँ आकर के लाल डायरी बोल रहे हैं, जो भी बोल रहे हैं, हत्या अपराध बोल रहे हैं, अरे भाई पहले का भी देख लो, आपके पास का स्टेट का भी देख लो, यूपी देख लो, एमपी देख लो, वहां भी घटनाएं घटी है। तो ऐसा तो नहीं है कि भाई वहां भी पाक साफ है, सब जगह हुआ।
हम्म।
ये पूरा मिजोरम जलता रहा, कौन गया देखने?
हम्म।
शूट आउट किए, नरसंहार हुआ है।
हम्म।
आप एक एक नरसंहार को लेकर के बार बार उदाहरण देते हैं, अरे भाई उसके वहां क्या हुआ?
हम्म।
इसलिए हम अपने आप से बच नहीं सकते।
हम्म।
हमारा एक जॉइंट रेस्पॉन्सिबिलिटी है, वी शुड फेस देम.
हम्म।
हमें अपराध को, अपराधी को उसको समझना पड़ेगा ताकि इसकी पुनरावृत्ति नहीं हो।
एक अपराध की बात आई तो एक आप शिक्षा से जुड़े हुए हैं, पेपर लीक का मामला हर आदमी, हर जो जन लीजिए आप, जो हर एक युवाओं के मन में बड़ा कचोटता है और वो कहीं न कहीं वो लेकर वाकई में मैंने भी जब अभी ए पी आर ओ की परीक्षा दी थी तो मुझे जब असफलता हाथ लगी तो मुझे लगा कि जब मैं आठ महीने तक जब मैं परीक्षा की तैयारी करता रहा उसके बावजूद वो पेपर तो लीक नहीं हुआ, लेकिन आप ये समझ सकते हैं कि जो पेपर लीक होता है कितनी बड़ी एक परेशानी से, एक दर्द से आदमी गुजरता।
हम्म हम्म बिल्कुल है, बिल्कुल है।
आप खुद।
बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है और इस पर विचार होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
देखिए, युवाओं को क्या मिलता है? युवा एक ग्रेजुएट होता है, पोस्ट ग्रेजुएट होता है, अपनी शिक्षा प्राप्त करता है, उसके बाद उसको एक उम्मीद बनती है कि मुझे रोजगार मिले और वो तैयारी करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो तैयारी करने के साथ में उसकी उम्मीद इतनी रहती है कि ये एग्जाम पास करूंगा मुझे रोजगार मिलेगा, यहाँ तक बिल्कुल सही है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिस तरह की जो घटनाएं घटी है उसकी पुनरावृत्ति नहीं हो और उनके साथ भविष्य में जो खिलवाड़ हुआ है उनको परीक्षा के अवसर भी दिए गए, जो भी कुछ किया, लेकिन ये घटनाएं अभी कुछ टाइम से 16-17 बार जैसे हुई, पहले 13 और 18 के बीच में 13-14 बार हुई।
हम्म। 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 हम्म।
उसी समय यदि ये कानून का रूप जो स्ट्रिक्टली अभी लिया है, यदि ये पहले हो जाता, चाहे उसको पूरा आजीवन कारावास दो, जो भी इसमें इन्वॉल्व है उसको सजा दो, ये सारे इस तरह के जो पहले जो क्राइटेरियाज थे उसको डेवलप करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं सोचता हूँ कि अभी भी समय है कि रेखांकित करके यदि कोई भी आदमी की इस तरह की यदि प्रवृत्ति उस समय की बढ़ गई तो उनको उस रूप में हमें एक्ट में लाना पड़ेगा। जो अभी गहलोत साहब ने भी प्रयास किए, वसुंधरा जी के टाइम पे भी हुए, पहले वाला टर्म में भी देखे हुए, लेकिन एक्शन ज़्यादा नहीं हो पाया।
हम्म।
इस बार एक्शन हुआ तो उनको पूरा सजाएं भी दी गई, पूरा वो भी वहां से मुक्त भी हुए, बहुत है। तो मैं तो मानता हूं कि साहब इसका होना चाहिए, क्योंकि युवाओं का भविष्य रोजगार से जुड़ा हुआ और इस तरह की प्रवृत्ति बिल्कुल बंद होनी चाहिए और उनको कठोर से कठोर सजा मिलनी चाहिए, एक्ट होना चाहिए।
हम्म।
जो भी इसमें इन्वॉल्व है उनको रेखांकित करके कम से कम इतना नियंत्रण तो हो जाए कि इनके भविष्य की।
अच्छा, बुलडोजर, बुलडोजर चलाने वाले जो इस पर गिरोह से लोग जुड़े हुए हैं, उन पे बुलडोजर चलाने के भी परंपरा, उससे आप कितना सहमत हैं जो मतलब इस गिरोह से जुड़े हुए लोग?
देखिए, यदि गतिविधियां ऐसे केंद्र स्थापित करके यदि गतिविधियां आपने जारी करें तो निश्चित रूप से उनको साफ करना ही चाहिए, क्योंकि वो यदि अवैध रूप से वहां बना करके ऐसी कोचिंग करते हैं, इस तरह का एक कृत्य करते हैं, तो निश्चित रूप से उन पर कंट्रोल होना चाहिए।
हम्म। वो, वो जो आपने फॉरेन की
और ये एक्शन जो लिया था बिल्कुल सही है, क्यों कि आपने उन सब लोगों के लिए कुठाराघात किया है जो बिल्कुल रोजगार की तलाश में थे, उन बच्चों के लिए पूरी आपने एक प्रश्न चिन्ह लगा दिया। ये तो सही माने में माने तो सरकार का एक एक्शन था कि इमीडिएट उनकी डेट्स देना, वापस एग्जाम कराना, उन बच्चों को किसी तरह से कोई नुकसान नहीं हो, तो एग्जाम रेगुलर हुए।
हम्म।
और आप मानते हैं कि पिछले साल भर में इतना सब होने के बाद नियुक्तियां बराबर जारी रही,
हम्म, इतना ज़्यादा।
नियुक्तियां जारी रही है। कोई ये नहीं कर सकता कि उसकी मेरिट के आधार पर एक पेपर कम हुआ तो उसको वापस उसी तैयारी के रूप में वापस कराया और पूरा स्ट्रिक्ट कराया।
हम्म।
ये एक्शन शायद पिछले एक दशक से यदि पूरा हम एक साथ होकर के, एकजुट होकर के, हम ये नहीं देखें कि इसके टर्म में अपराध है या उसके टर्म में अपराध, अपराध अपराध है।
अब हम क्या कर सकते हैं? अब हम क्या कर सकते हैं आगे?
अब आने वाले टाइम में मैं मानता हूं कि बहुत कुछ होने जा रहा है, क्योंकि अब जाकर के एक सिस्टमेटिक रूप से एग्जाम की पद्धति और उसके साथ में जो स्ट्रिक्ट एक्शन है, वे ऑफ कंडक्ट है, उसमें भी परिवर्तन आएगा।
अब हम हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है जहां लीकेज होने की बात थी या ऐसा कोई था तो वो चूक कहाँ हुई उसका भी अध्ययन हुआ है।
हम्म। हम्म।
कहीं किसी के कोऑर्डिनेट नहीं कर पाए तो उसका भी अध्ययन हुआ है, कहाँ लीकेज होते हैं वो भी अध्ययन हुआ है।
हम्म।
तो स्ट्रिक्ट रूप से अब जो होंगे परीक्षाओं का आयोजन सही रूप में होना चाहिए।
वो एक जो आ, आपका संस्मरण था फॉरेन जाने का वो बीच में रुक ही गया।
हम्म।
वो
वो मैं ये था कि मैं कोरिया जब था 2000 में तो हमने कुछ लोग हमारे साथ में थे, एक फोक विलेज का हमने विजिट किया। तो हमने माना कि छोटा सा कंट्री इतना कम समय में कैसे डेवलप हुआ। हमने कोरिया।
कौन सा देश था? कोरिया।
सियोल में थे हम, साउथ कोरिया में।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि साहब हमारे यहाँ तो दो ही चीज़ है, बहुत सामान्य रूप से बोल रहे थे लेकिन बताया तो उसका सारांश ये था कि we believe in two things, दो चीज़ों में हमें विश्वास है। पहला है राष्ट्र धर्म,
हम्म।
राष्ट्र के नाम पे किसी का कोई नुकसान, यदि आपका किसी को विरोध करना है तो ये नहीं कि पूरा दिन आपने ऑफिस बंद कर दिया, आप हड़ताल पे चले गए, नहीं, दस बजते ही आपका कार्ड स्वीप होगा, आप ऑफिस में जाके काम करेंगे।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन नौ से दस पहले आपका यदि पूरे सरकार के खिलाफ या वहाँ के प्रशासन के खिलाफ कोई विरोध है तो वो जाकर के प्रदर्शन करेगी कि हमारी ये मांग है, आपको ये मांग माननी पड़ेगी, इस पर आप विचार कीजिए।
हम्म। हम्म।
ये नौ से दस में प्रदर्शन होगा, डेमो होगा, भले पाँच दिन चले, लेकिन ऑफिस का एक मिनट खराब नहीं हुआ, क्योंकि वो राष्ट्र का नुकसान है।
हम्म। हम्म।
You are paying for that purpose, उसके लिए आपको यहाँ दिया है, नॉट फॉर एंटरटेनमेंट।
हम्म। आजकल तो आजकल तो
और यहाँ जो कुछ होता है, गाड़ी रख दो, टोपी रख दो, हेलमेट रख दो, ये रख दो और फिर बाद में निकल जाओ।
हम्म।
आपका चलो साहब आपने यहाँ आपने ये कर दिया कि वो साहब ये करिए, थम्स करिए और उसको करिए, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर करिए और उसके बाद में आप करके निकल गए तो आपको कौन पूछ रहा है?
साइन हो गए, साइन हो। हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि आपका जमीर नहीं है, आपका जमीन नहीं है कि मैं इस देश के लिए काम करता हूँ, इस देश के लिए काम करता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक बार नेहरू जी ने बहुत अच्छी बात कही थी कि मैं जहां जाता हूँ भारत माता की जय बोलता हूँ और इतना सुंदर लगता है, भारत माता की जय सब अपने आप में एक सीना फूलता, हमारे देश के लिए जय बोल रहे हैं। एक को पूछा कि आप जय का अर्थ समझते हो भारत माता की जय? सर मैं तो नहीं पहुंचता, ये बोलते हम भी बोलते हैं, स्लोगन है हम भी स्लोगन लगा रहे हैं।
हम्म।
दूसरे को पूछा, तीसरे को पूछा, एक भाई ने कहा कि साहब मैं बताऊं उत्तर, तो लोग हंसने लगे कि आप क्या बताओगे, सब तो बता नहीं पा रहे। वो किसान था बेचारा।
हम्म।
तो कहा साहब मैं जो समझ पाया हूं वो समझ ये है कि हम खेत में अन्न उत्पादन करते हैं, बीज बोते हैं, फसल पकने तक एक एक पत्ती को निहारते जाते हैं, कहीं कीट नहीं लग जाए और उस पौधे को फसल पकने तक देखते हैं।
हम्म। हम्म।
पसीना पसीना होता है, लेकिन खेत के चारों तरफ घूमना, निहारना, गोड़ना सब होता है।
हम्म।
इसी तरह मजदूर कारखाने में काम करता है, उसको झपकियां भी आती है, आठ घंटे काम कर रहा है, लेकिन मशीन में हाथ नहीं चला जाए तो वो अपनी झपकी को ठीक करके पानी का छिड़काव देके भी नींद उड़ाता है और मशीन पे काम करता है, वो मजदूर काम करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अध्यापक है वो अपनी कंसेप्ट को समझाने के लिए, अपने विचार को समझाने के लिए उसको एक दस तरह के एग्जाम्पल देता है। मुझे ये कह दे कि अर्बनाइजेशन क्या है तो मैं अर्बन पॉपुलेशन की ग्रोथ के अलावा उसको और बताऊंगी ये करेक्टरिस्टिक भी और है, क्योंकि मुझे अर्बनाइजेशन उसको समझाना है कि नगर का नगरीकरण कैसे हो रहा है, प्रदेश में नगरीकरण कैसे हो रहा है, तो उसको मैं एग्जाम्पल दूंगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनका कहना यह था कि जो जिसको जो दायित्व दिया है वो देश की प्रगति, उत्थान और प्रोग्रेस और देश के गौरव के लिए काम करेगा, वो ही भारत माता की जय करेगा।
हम्म।
जय का अर्थ ही है जिसका जो दायित्व है। आज आपने जो दायित्व लिया वो आराम से आप बोले आए, भूमिका बताई साहब आपसे बात करनी है, मैं भी अपने में, मेरे में जो ज्ञान है मैं बांट रहा हूं आपके साथ। तो जिसको जो दायित्व दिया उसका निर्वाह पूरे समर्पित भाव से करे, कमिटमेंट होना चाहिए, समर्पण होना चाहिए, वो ही जय करता है।
ईमानदारी के हम्म।
आज अपन भारत माता की जय बोलते हैं, यानी जिस धरती पर जन्म लिया वो तो माँ है ही, वो तो भारत माँ है, लेकिन उसकी जय करने में समय इसलिए लगता है कि क्या हम उस दिशा में काम कर रहे हैं कि देश की प्रगति और उत्थान में कोई बाधा तो नहीं हो, कभी उसकी ठेस तो नहीं पहुंचे उसके गौरव को, ऐसा कृत्य तो नहीं करें।
हम्म। हम्म। वाह।
तो बीइंग ए शिक्षक हमारा भी दायित्व बनता है कि हम एक समाज को नई दिशा दें, जीतो हारो आगे बढ़ो सब करो, डेमोक्रेसी में सब होगा।
जो काम है वो।
अभी मेरे मित्र मिले थे, वो सब अलग अलग उसके विचार की बात कर रहे हैं। अरे भाई पांच दिन बाद तो हमें तो एक साथ रहना है, कोई दुख दर्द में होगा तो सब साथ होंगे, है ना।
हम्म। हम्म।
तो हमें एक विजन ऐसा तैयार करना पड़ेगा समाज में, सारी हेल्दी प्रैक्टिसेस होनी चाहिए, एक स्वस्थ परंपरा हो, सब एक दूसरे से मिले।
हम्म।
लेकिन समाज को विकृत यदि अपने वोट की राजनीति से कि यह अपराध वहां तो हुआ और वहां नहीं हुआ, ऐसा नहीं है। अपराधों को समय से मत जोड़िए, अपराधों को पार्टी से मत जोड़िए, अपराधी अपराधी है, अपराधी कहना शुरू करो।
एक ये सनातन को लेकर बड़ा इशू चल रहा है और मैं बड़ा द्रवित हो जाता हूँ जब सनातन की बात होती है।
हम्म।
हम सनातन हैं, लोग एक पार्टी आरोप लगाती है कि आप सनातन को नहीं जानते, दूसरी आरोप लगाती कि तुम सर-, सनातन को नहीं जानते। आपकी भाषा में सनातन क्या है?
मेरा सनातन तो मैं, मैं सनातन उसको मान रहा हूं भैया
क्योंकि आप जो सुबह उठते ही हम्म।
जिसने मानव का दर्द को समझ लिया, वही श्री राम पैदा हो गए, वही गीता का पाठ हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिस व्यक्ति ने किसी के दुख और दर्द को समझा है और उसमें जाति और रंग किसी तरह का नहीं देख के उसकी हेल्प कर दी, तो वही आपका सनातन उत्पन्न हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सनातन आपकी आंख की सोच, आपके मस्तिष्क की सोच, आंख की दृष्टि से आता है, कान से सुनने में आता है कि यहाँ मुझे इस मानवता की जरूरत है, वही सनातन है।
हम्म। हम्म।
सनातन कहने से, चिल्लाने से, बड़े-बड़े ईंट पत्थर के बनाने से, इमारतें बनाने से नहीं आएगा।
हम्म।
उस ईश्वर के सामने भी हमें सोचना पड़ेगा कि हे प्रभु मुझे ऐसी सद्बुद्धि दे, सबको सद्बुद्धि दे भगवान, प्रभु मुझे ऐसे रास्ते पे चला कि मैं मानव के हित की बात कर सकता हूँ। यही सनातन है।
हम्म।
बाकी सनातन को जो परिभाषित कर रहे हैं वो गलत है, क्यों कि हमने उसको व्यक्तियों को अपने स्वार्थ के हिसाब से हमने रंगों में बांट दिया।
हम्म। हम्म।
रंगों में मत बांटिए। किसी का एक्सीडेंट होता है, मैं एक बार आयड़ में जा रहा था और यहाँ कोई पुराने से दादी जी थे, और वो उस धर्म से थे, मैंने उनको धर्म नहीं पूछा।
हम्म। हम्म।
मेरे स्कूटर पे लेकर के हम लेके गए, दो जने और जुड़ गए और लेके गए।
हम्म। हम्म।
तो किसी का एक्सीडेंट हुआ उस समय आप ये मत पूछिए, आपकी मानवता जागृत हो जाएगी कि आपकी उसको जान बचाना जरूरी, वो सनातन है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
सनातन किसी रूप से किसी को बांटने का सनातन नहीं है।
हम्म।
और हमारे तो वेदों को लेकर के, गीता को लेकर के, ये तो धर्म वाले तो अब जागृत हुए।
हम्म।
गीता में ही कह दिया है कि अरे जिस तरह से आए हो, जो कर्म करोगे भगवान उसी रूप से आपको फल देगा।
हम्म। हम्म।
कर्म पर है, कर्म प्रधान है सनातन।
हम्म।
जैसा विचार रखते हो, अच्छे विचार रखो, सद विचार रखो, सनातन आपके साथ में है।
हम्म।
यदि आप विचार एक वर्ग को बांटने का रखोगे, सनातन कहीं साथ नहीं देगा।
हम्म।
सनातन तो आपके साथ जब है जब पूरी मानवता का स्वरूप आपके मस्तिष्क में, आंखों में, हृदय में, सब में हो, तब है।
हम्म।
ये आज की राजनीति करते हैं कि ये हो गया, वो हो गया, ऊंची एडी करके चिल्लाते हैं कि हे ये अपराध कर दिया। अरे अपराध पे आए तुम, हम अपना विजन की बात करो ना।
हम्म।
You should Pro, you should just highlight your vision.
हम्म।
आने वाले समय में हम ये करेंगे।
हम्म।
गहलोत साहब के जितने विचार आते हैं वो ये कहते हैं मैं आने वाले समय में ये कर दूंगा, मैं आने वाले समय में टेन थाउजेंड प्रत्येक महिला को, महिला प्रमुख को दूंगा, मैं आने वाले टाइम में ऐसे बच्चे तैयार करूंगा जिसके हाथ में लैपटॉप भी हो, फर्स्ट ईयर में जाते ही ग्रेजुएट करने जा रहा, ग्रेजुएशन की डिग्री लेगा, उसको लेटेस्ट नॉलेज के लिए लैपटॉप चाहिए दूंगा।
हम्म। हम्म।
तो ये, ये, ये विचार कहाँ से आए? सात गारंटी क्यों दे रहे हैं? गारंटी उनके हृदय से निकली है कि ये, ये कमियां रही है उसको मैं पूरा करूंगा।
हम्म।
गारंटी कहाँ से आई? किसी ने समझाया थोड़ी।
हम्म।
पर उन्होंने घूम घूम के देखा कोने कोने में कि यार यहाँ हमारा गैप है, इसको हम पूरा करेंगे।
हम्म।
यहाँ हमारा गैप है, इसलिए उन्होंने कहा कि पेंशन तो मिलती है लेकिन पंद्रह परसेंट हम बढ़ाएंगे, ये यहाँ गैप है। आदमी को एक हज़ार फिक्स कर दोगे, नहीं, ग्यारह सौ पचास होना चाहिए अगले साल, फिफ्टीन परसेंट हर साल बढ़ेगी। ये कौन कर सकता है? ये उनकी सोच है।
हम्म।
सोच ऐसे नहीं, इसको लिंक करना पड़ता है हृदय को, और वो मानवता का लिंक, यही सनातन है।
हम्म। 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 हम्म।
सनातन की तो मैं लाखों दिए जला दूं, दिल, दिल का दीपक नहीं जला तो फिर काहे की मानवता, काहे का सनातन?
अब दीपो भव।
वो तो दीपक तो खुद को यहां जगाना पड़ेगा।
हम्म।
आप ये सोचते हो कि मैं दियों में कितनी बाट लगा करके कर दूं और अंदर का दीपक नहीं जला, और आप क्रूरता रखते हो कि मैं इसको साले को गिरा दूं, उसको मार दूं, इस, ऐसी जो प्रवृत्ति है वो समाज को भ्रमित करने की, खुद भ्रमित हो रहे हैं, देश को भ्रमित कर रहे हैं, मानवता को शर्मसार कर रहे
हम्म। ईर्ष्या। एक ज्योग्राफी के टीचर हैं आप, Professor हैं, शिक्षक हैं, शिक्षाविद हैं।
हैं। हम्म,
इकोनॉमिक से मैं आपको जोड़ने की कोशिश करता हूँ, शायद मेरा प्रश्न तार्किक हो, सही मैं जा रहा हूँ।
हम्म, हाँ बताइए।
आप, आप, आप कह रहे हैं कि अशोक गहलोत ने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको ये नहीं लगता है कि बहुत सारा खजाना खोल के लोगों को मोबाइल लुटाना और ये करके उन्होंने हमारे जो राजस्थान के ऊपर उन्होंने खुद एक इतना भार लोडेड कर दिया है कि हम उसका वार भार खुद ही आगे नहीं कर पाए।
अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि एक आम आदमी की सोच भी है कि इतना सब आप डिक्लेयर करते हैं, घोषणाएं कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन क्या ये भार इस पे पब्लिक में नहीं आएगा, है ना?
बहन हम्म हम्म
बहुत अच्छी बात है, लेकिन समझ लीजिए इसको।
हम्म हम्म
मेरी जेब में सौ रुपये है, हंड्रेड रुपीज़ है, तो मैं ये सोचता हूँ कि हंड्रेड रुपीज़ में मैं दस रुपये बचा लूँ और नब्बे रुपये खर्च करूँ, ये इतना मैं सोचता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन उस नब्बे का उपयोग भी कम से कम उसमें तो हो जहां से मेरे सौ रुपये मेरी जेब में आए।
हम्म हम्म
सौ रुपये कहाँ से आए? सौ रुपये टैक्सेस से आए, अगरबत्ती के टैक्स से आए, आलू के टैक्स से आए, सब्जी के टैक्स से आए, आटा से आए, दाल से आए, सबसे टैक्स आया, सेल टैक्स आया, माइनिंग से आया, टैक्स आया।
हम्म हम्म हम्म।
तो क्या मेरा ये दायित्व नहीं बनता कि मैं खजाना भरता रहूं और उनको जिससे टैक्स आया उसको नहीं पहुंचा?
उनको तो मिल ही नहीं रहा है, जैसे एक व्यापारी अब टैक्स हम्म हम्म
अब सुनिए कैसे नहीं मिला। आप जिसमें गरीब के लिए कोई योजना डिक्लेयर की है, लोग कह रहे थे स्मार्टफोन क्यों दिए जा रहे, बाद में पता पड़ा कि उसमें कंडीशन है, उसमें पढ़ा लिखा भी होना चाहिए, विडो भी होना चाहिए, नीडी भी होना चाहिए, ये सारी कंडीशंस थी।
हम्म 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 हम्म
तो पैसे कोई बांटे इस रूप में नहीं उछाले गए।
हम्म
अब उन्होंने चाहते तो सब महिला के लिए बोलते, उनको पता है कि एक महिला अपने घर खर्च चलाने के लिए छोटे मोटे का उसकी आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए, चूड़ी बिंदी के लिए वो सोचती है मेरी जेब में पैसा ही नहीं है।
हम्म
वो उसकी बेटी आती है, उसको बेटी को दो मिनट का दो वस्त्र देवे तो उसके पास पैसा नहीं, तो मिनिमम हजार दस हजार रुपये आप मान के चलो आठ सौ नौ सौ रुपये पर मंथ का एक दस हजार रुपये उस परिवार की मुखिया को।
हम्म हम्म
दो महिलाएं हैं घर में, कोई बात नहीं, बहू है, दूसरी है, बेटी है, लेकिन महिला प्रमुख है उसको टेन थाउजेंड।
हम्म।
और ये कैलकुलेटेड है, ऐसा नहीं किया उन्होंने हवा में।
आप आप एक तरफ कह रहे आप एक तरफ कह रहे विजन है, दूसरी तरफ आप पैसे देने की हिमायत कर रहे हैं, आप उनको कर रहे हैं, तो कैसा ये आपको थोड़ा सा विरोधाभास?
अब हाँ। हाँ, मैं ये ये भी बात करूंगा।
हाँ।
देखिए, बहुत शुभ चीज में आपके पास में पब्लिक को कैसे आप वेलफेयर करते हैं, उसकी कल्याणकारी रूप कैसा आप देखते हैं, उसको कहाँ जरूरत है, उसी गैप में बच्चों को लैपटॉप दे रहे हैं या उसी गैप में बच्चों को अंग्रेजी की शिक्षा दे रहे हैं, उसी गैप में टेन थाउजेंड भी आ रहा, पाँच सौ का वो भी आ रहा गैस सिलेंडर।
हम्म
ये सारा पब्लिक के वेलफेयर के लिए, किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है।
हम्म
ये नाम रेखांकित नहीं किया होगा कि यह आदमी जाएगा तो उसको दे देंगे, नहीं, उसके क्राइटेरियाज है, उसमें दे रहे हैं, उसमें सीधा वो दिया जा रहा।
हम्म हम्म
आपने रोडवेज का देखा था, रोडवेज में बच्चे जाते हैं रक्षाबंधन पर, उन महिलाओं को देती है। वो भी एक आवश्यकता है कि एक बहन बेटी जो अपने भाई के पास नहीं पहुंच सकती तो उसको उस माध्यम से परिवहन की सुविधा दी गई।
हम्म
तो ये सारे कैलकुलेशंस हैं।
हम्म
पर मैं तो ये सोचता हूँ, कौन कोई नहीं बोलता है कि ये घोषणाएं हो गई, उसको तो आपने सोच लिया।
हम्म
पांच बैंक बंद हो गए, उस पर कोई विचार नहीं करता कि एक बैंक के एक पांच व्यक्ति विदेशों में बैंक से पैसा लेके चले गए या बैंक बंद करने पड़ गए, उसके ऊपर सबका मुंह बंद है, नहीं इस पे बात नहीं करेंगे।
हम्म
अरे भाई बैंक ही बंद हो गए, इकोनॉमी पूरी डूबी।
हम्म हम्म
पांच बैंक को मर्ज करके पंजाब नेशनल बैंक में पांच मिला दिए, दूसरे बैंक में पांच मिला दिए, एसबीआई की सारी ब्रांचें मिला दी, सारा देश मौन है।
हम्म
सारे लोग जो है उनको क्यों नहीं शहीद घोषित किया जो लाइन में लग गए थे? लाइन में लगे नहीं लगे?
हम्म।
नोटबंदी में। लाइन में लगे नहीं लगे जो बच्चों को कंधे पे लेकर के कोरोना में आए, आपने बिना उनको साधन दिए फैक्ट्रियों से सूरत से निकाला, बड़ौदा से निकाला, अहमदाबाद से निकाला, बॉम्बे से निकाला, रोड के रोड लाइनें लगी हुई थी।
हम्म।
उस समय आपको वंदे मातरम याद नहीं आई?
हम्म।
वंदे मातरम की कहाँ ज़रूरत है? जो सुबह चार घंटे, दो घंटे पहले पहुँच के और जो अंदर दो सौ रुपए में लेके पराठे खुद खाता है और वो भी पहुँचता तीन घंटे बाद भुआजी के पास तो वंदे मातरम की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म।
लोअर स्टेटा पे काम करो कमज़ोर वर्ग के लिए, आप अपर स्टेटा पे चले गए, इसलिए ये आने वाली केंद्र सरकार के लिए समस्या होगी।
हम्म। हम्म।
नेहरू जी ने लोअर स्टेटा पे काम किया, गरीब के लिए खेत में पानी दिया, उसको सक्षम बनाओ तो वो वंदे मातरम क्या हुआ, हवाई जहाज़ में घूमने लगेगा, लेकिन उसको सक्षम ही नहीं बनाया और आप बड़ी सुविधाएँ अपर स्टेटा का प्लान कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैं ये कह रहा हूं, इनको कोई क्वेश्चन नहीं करता। बड़े बड़े ऑफिसेज बने, जिस पार्टी की हम बात कर रहे हैं उसके बड़े बड़े ऑफिसेज बने, वो पैसा कहाँ से आया?
हम्म। हम्म।
खेत खोदने गए क्या? वो पैसा गरीब जनता का आया और उन्होंने कोई घोषणा नहीं की। गहलोत साहब ने अपने छोटे ऑफिस, वो कोई छोटे कार्यालय है, लेकिन वो सारा पहले करना पड़ा।
हम्म।
इसलिए बैंक बंद हुए, लेन देन से, उससे अपनी नोटबंदी से कार्यक्रम ये इतने हो गए कि हम परेशान हुए। उसके बाद भी उन लोगों को क्या सुविधा दी जो लोग मर गए लाइन में खड़े हुए।
हम्म।
कोरोना में जो लोग सड़कों पे अपने बच्चों को पीठ पे तोड़ के आ रहे थे, कोई घर पहुंचे नहीं पहुंचे, रास्ते में मरे पड़े, गंगा में लाशें बहती गई, कौन पूछता है? मंजर लग गया था लाशों का।
हम्म।
तो मानवता तो ऊपर रखनी पड़ेगी। मैं किसी व्यक्ति का नाम नहीं, लेकिन पॉलिसीज पे बात करते हैं। आप ऐसी नीतियां बनाइए कि मानव हित सर्वोपरि हो जाए सब धर्म से।
बिल्कुल सर थे Professor पी आर व्यास साहब, जिनके पास उनका नॉलेज हमने लेने की कोशिश की।
<laughs> तो मेरे को जो था इतना वो
देखो चुनावी माहौल है तो चुनावी बात पे की, एक बार हम और आएंगे सर के चाय के बुलावे पर, और इस बार हम शहरी के सर का जो विषय है अर्बन, उस पर बात करेंगे और वही मुद्दे को आप तक लाएंगे।
बिल्कुल श्योर नगरीकरण पे बात करेंगे, अर्बन पे बात।
मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो बहुत अच्छा होगा। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक और अपने विकास, अपने विज़न और अपने शहर के लिए कुछ करके दिखाए। मैं सुनील पंडित, योगेश सुखवाल कैमरे के पीछे है। शुक्रिया, धन्यवाद, जय मेवाड़।
Thank you, thank you very much.